तीरत नगरी ओमकारेश्वर में कोरोना महमारी के चलते मंदिरों के पट बंद पसरा सन्नाटा, गरीब एवम असहाई लोगों को प्रतिदिन मंदर ट्रस्ट कर रहा भूजन व्यवस्था, देश भर में इंदिनों कोरोना वाइरस की महमारी से जहां लोगों का जंजीवन प् करने के साथ श्रधधालूओं को जाने से रोपने के प्रयास किये गए है, इसके अंतरगत बारव ज्योतिरलिंग में से एक ओमकारेश्वर ज्योतिरलिंग के पट भी काफी दिनों से बंद कर दिये गए है, जहां प्रतिदिन आने वाले 1000 श्रधालूओं के आवागमन वही सभी नाविकों का धंधा प्रभावित होने के साथ उनके सामने अपने लालन पालन का संकर्ट बना दिख रहा है। लेकिन ऐसे जरूरत मंदों एवं असहाई लोगों सहित परिक्रमावासियों के लिए माधाता SDM ममता खेड़िद। वारा उंकारेश्वर मंदर ट्रास्ट के माध्यम से प्रतिदिन 250 से अधिक लोगों को सुबह शाम भूजन करवाया जा रहा है। उंकारेश्वर से दिलीप वर्मा की रिपोर्ट जगह पर रोका गया है उनको और उनके बोजन और सेनिटाइजेश्वर की गई है और उसका देख भूजन के लिए कि छूट देने का कोई प्रावधान बनाया है प्रसासन में घरेलू उपयों की सामान को जैसे कि निर्देश हैं हम लोगों ने उसमें समय ताई किये हैं आदमी अपना घरेलू उपयोग का समान ला सकता है घरेलू उपयोग मला किराना दूद और उसका बागी निकलने का कोई प्रावधान नहीं है न मैंदिर में अब यह सब स्थितिया सामानी होने पर इपेंड करेंगा वैसे यहां परती दिन कितने सद्धालू दर्शन को आ से पंद्रह हजार लोग आते थे और आवकाश के दिनों में अब परोकाल में तीस चालीस हजार लोग आते हैं